नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 01 March 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है बुधवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, शिशिर ऋतु है, फाल्गुन महीना है, शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि है, नक्षत्र मृग है, योग प्रीति है। दिन का जो कर्ण है वह तैतिल है और जो रात का कर्ण है वह गर है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट से लेकर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर एक बजकर तीन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट से लेकर दो बजकर सात मिनट तक और यमगंड काल सुबह आठ बजकर सोलह मिनट से लेकर नौ बजकर चवालीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा मिथुन राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा रवि के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन आपका होगा वह काफी बिजी डे साबित हो सकता है, लेकिन आपके जो काम है वो बनते हुए नजर आएंगे। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप हाथ में ले सकते हो। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है या फिर गपशप हो सकती है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ भी आज आपकी जो हारमोनी है वह काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो भी आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके दशम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके पैसे के मामलात में कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की या फिर इन्वेस्टमेंट होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी कुछ अच्छे लाभ वगैरह हो सकते हैं। अगर आप कोई बिजनेस करते हो तो उसमें कुछ इन्वेस्टमेंट के जो आसार है वो भी आज के दिन दिखाई दे रहे हैं। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज आपका कॉन्फिडेंस बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। जो भी आप काम करोगे उसमें सफलता मिलती हुई नजर आएगी। भाग्य का साथ भी आपका आज आपका काफ़ी अच्छा दिखाई देगा। उसी प्रकार आज के दिन थोड़ा घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन काम आपके बनते हुए नजर आएंगे। दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा गड़बड़ी वाला हो सकता है। आज आप बिजी हो सकते हो, काम आपके बनते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी अनएक्सपेक्टेड अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी आज के दिन काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी खबर आज के दिन आपको मिल सकती है। अगर आप जॉबलेस हो तो जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। आपके काम के एप्रिसिएशन हो सकती है, वाह वाह हो सकती है। दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज आपका जो मूड होगा वो बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। घूमने फिरने का मन होगा और आप आज आपका जो दिन है वो घूमने फिरने के लिए बहुत ही अच्छा है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड घूमना फिरना भी हो सकता है। खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आज आपका जो दिन है वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से कट सकता है। लकी डे है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। स्वास्थ्य के बारे में समस्याएं आज के दिन आपको हो सकती है, लेकिन उससे कुछ ज़्यादा फर्क आपके दिनचर्या पर नहीं होगा। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। कुछ नए आइडियाज़ आपके सामने आ सकते हैं। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी कुछ अच्छी खबर मिल सकती है। आज के दिन ऐसे कोई अपॉर्चुनिटी आ सकती है जिसकी वजह से आपके जीवन की दिशा ही बदल जाए, जो कि काफ़ी ज़्यादा सकारात्मक हो सकती है। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें आज के दिन हो सकती है। कुछ अच्छी महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट हो सकती है। कुछ अच्छे इजी लाभ भी आज के दिन आपको मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। अगर आप विवाहित हो तो जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ भी आज आपकी जो हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जाए जा रहा है। आज का जो दिन है आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र उससे रिलेटेड जो काम रहेंगे, जो पेंडिंग रहेंगे, वो भी आज आज, आज के दिन आप कर सकते हो और वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। दिन बहुत ही अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। तो दोस्तों ये था दिनांक 01 March 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है brahmandsiddhi astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।